HDFC AMC share price एक इस्तीफे के चलते टूट गया शेयर, उबरने के बाद फिर आया नीचे। एसेट मैनेजमेंट HDFC AMC के शेयर आज शुरुआती कारोबार में करीब एक फीसदी टूट गए थे। HDFC AMC के शेयरों में यह गिरावट एक इस्तीफे के चलते आई। हालांकि थोड़ी गिरावट के बाद यह संभल गया और ग्रीन जोन में पहुंच गया था। हालांकि फिर फिसलकर यह रेड जोन में आ गया। जानिए यह इस्तीफा किन कारणों से हुआ है। एसेट मैनेजमेंट HDFC AMC के शेयर आज शुरुआती कारोबार में करीब एक फीसदी टूट गए थे। HDFC AMC के शेयरों में यह गिरावट इसके मार्केटिंग हेड इस्तीफे के चलते आई। हालांकि थोड़ी गिरावट के बाद यह संभल गया और ग्रीन जोन में पहुंच गया था। हालांकि फिर फिसलकर यह रेड जोन में आ गया। अब इस्तीफे की बात करें तो कंपनी ने 5 सितंबर को एक्सचेंज फाइलिंग में जानकारी दी थी कि इसके मार्केटिंग हेड जेना ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और उनका इस्तीफा 8 सितंबर से प्रभावी होगा। कंपनी ने इस इस्तीफे के लिए व्यक्तिगत कारणों को वजह बताया है। शेयरों की बात करें तो बीएसई पर यह शून्य दशमलव छह आठ फीसदी की गिरावट के साथ दो हजार चार सौ छप्पन रुपये HDFC AMC share price पर बंद हुआ है। इंट्राडे में यह दो हजार चार सौ छियालीस दशमलव एक शून्य रुपये तक आ गया था, जबकि एक बार शून्य दशमलव चार एक परसेंट की मजबूती के साथ ग्रीन जोन में दो हजार चार सौ बयासी दशमलव आठ पाँच रुपये पर था। ब्रोकरेज का क्या है रुझान? घरेलू ब्रोकरेज फर्म के आर चौकसे इस शेयर को लेकर काफी पॉजिटिव है। इकतीस जुलाई की रिसर्च रिपोर्ट दो हजार सात सौ पच्चीस रुपये के टारगेट प्राइस पर HDFC AMC को अकम्युलेट रेटिंग दिया था। ब्रोकरेज के मुताबिक अभी यह शेयर वित्त वर्ष 2024 की अनुमानित अर्निंग्स के हिसाब से चौंतीस दशमलव शून्य सात गुना और वित्त वर्ष 2025 की अनुमानित कमाई के हिसाब से उनतीस दशमलव सात गुना भाव पर है। पी रेशो को देखते हुए ब्रोकरेज ने इसमें निवेश के लिए टारगेट प्राइस उन्नीस सौ सत्तर रुपये से बढ़ाकर दो हजार सात सौ पच्चीस रुपये कर दिया है। HDFC AMC के शेयरों ने कैसा दिया है रिटर्न? अब अगर HDFC AMC के शेयरों की बात करें तो इसने निवेशकों को अच्छा रिटर्न दिया है। 20 मार्च 2023 को यह एक साल के निचले स्तर एक हजार पाँच सौ पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपये पर था। हालांकि फिर पाँच महीने में यह पैंसठ फीसदी से अधिक उछलकर 11 अगस्त 2023 को एक साल के हाई दो हजार छह सौ अड़तीस दशमलव छह पाँच रुपये पर पहुंच गया। इस हाई से फिलहाल यह करीब सात फीसदी डाउनसाइड है। हालांकि एक साल के निचले स्तर से यह करीब चौवन फीसदी मजबूत है।